बादल के कोच रजनीकांत के मुताबिक बादल 65 किलोमीटर की दूरी तैकर बुधिया के रिकॉर्ड की बराबरी कर चुका है लेकिन अब तक वो किसी रिकॉर्ड में दर्ज नहीं हुआ है इसलिए उनकी इच्छा है कि वो दौर कर सीम आवास तक जाए जिसके बाद सीम के आदेश पर प्रतियोगिता का आयोजन हो और उसमें बादल वर्ल रिकॉर्ड बनाए बादल प्राथमिक विद्याले सक्री में कक्षा दो में पड़ता है इसका और इसने साथ घंटे दोड़ा है 65 किलमेटर जो की बुदिया सिंग ने रिकार्ड बनाया है उसी बुदिया सिंग का रिकार्ड बादल तोड़ना चाहता है इसके लिए प्रसासन से गुहार लगाई लेकिन किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया इसने अल्ट्रा मेरात से और आज यहां से निकलेंगे मुख्यमंतरी अवास से मिलने और बादल अपनी यही बाते रखेगा कि मुझे बुदिया सिंग का रिकार्ड तोड़ना है इसके लिए मुझे मज़द मिले जो कि मैं उसका रिकार्ड तोड़ करूँ बुदिया ने साथ साल की उम्र में पुरी से भुवनेश्वर तक 65 किलोमीटर की दूरी महस साथ घंटे दो मिनिट में तैकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था इसी रिकॉर्ड को तोड़ने के इरादे से प्रयागराज के मानदा इलाके का साथ साल का बादल सीएन योगी आधितनाथ से मुलाकात के लिए निकल पड़ा है बादल ने एक अगस्त को मिर्जापुर धाम में मा विन्धेवासिनी के दर्शन पूजन के बाद अपनी यात्रा शुरू की है दौरते हुए तीन दिनों में बादल प्रयागराज पहुँचा है बादल के साथ उसके कोच रजनीकांत और चचेरे भाई विकास भी है बादल के पिता कृष्म कांत बिंद्ध साथ उसके करेंगे करेंगे बादल के पिता कृष्ण कांथ बिंद मानदा थानाक शेत्र के भौसरा नरोत्तम ललितपुर गाउं के रहने वाले हैं मूल रूप से खेती किसानी करने वाले कृष्ण कांथ के पास आमदनी का कोई दूसरा जर्या नहीं है लेकिन अपने बच्चे की दौर के प्रती ललक को देखते हुए वे भी उसे अब एक धावग बनाना चाहते हैं उनकी इच्छा है कि उनका बेटा बुधिया के रिकॉर्ड को तोड़े बादल की मा अनीता देवी ग्रिहनी है लेकिन बेटे के सपने को पूरा करने के लिए इस मिशन में उसका पूरा साथ दे रही है